सब्जियों से भरा हुआ आज हम एकदम नया स्वादिष्ट पराठा बनाने वाले हैं। पराठे तो आप बहुत खाए होंगे, चाहे आलू गोभी का हो या फिर मटर या मूली का हो, लेकिन आज हम एक ऐसा पराठा बनाएँगे जो बाकी सारे पराठे से अलग है और स्वाद में तो बहुत बढ़िया है। आप इसको चटनी के साथ भी खा सकते हैं। नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। पराठे को बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगाएँगे। इस बर्तन में दो cup गेहूं का आटा डालेंगे। इसके बाद आटे में हम एक बड़े चम्मच तेल डालेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। इसके बाद एक छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। पहले तेल, नमक, धनिया को अच्छे से मिला लेते हैं, फिर इसमें हम पानी डालेंगे। सारे चीज़ों को हमने मिला लिया है। अब इसमें हम पानी डालेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटे को लपेटते जाएंगे, क्योंकि आटा बहुत टाइट नहीं गूँथेंगे, मुलायम गूँथेंगे। इस पराठे के लिए आटा हमें मुलायम गूँथना है। आटा मुलायम रहेगा तो पराठा बढ़िया बनेगा और खाने में भी बढ़िया लगेगा। आप इस पराठे को चाय के साथ खाइए या फिर चटनी के साथ भी खा सकते हैं। हमने इस तरह से आटे को गूँथ लिया है। अब आटे को हम 10 मिनट के लिए ढक कर रखेंगे। जब तक आटा सेट हो रहा है तब तक इसके लिए हम आलू तैयार करेंगे। हमने यहाँ पर एक बर्तन में चार उबले आलू मैश करके लिया है। अब इसमें हम नमक मसाला डालेंगे, थोड़ा सा कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे। इसके बाद एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटी चम्मच चाट मसाला, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप चाहे तो इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। अब इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और सारे चीज़ों को आलू में अच्छे से मिलाएंगे, जिससे नमक मसाला आलू में अच्छे से मिल जाए। पराठे के लिए आलू तैयार है। अब इसको उठाकर हम साइड में रखेंगे। यहाँ पर हमने चीज़ लिया है, इसको हम इसी प्लेट में कद्दूकस कर लेते हैं। चीज़ को हमने कद्दूकस कर लिया है। अब इसको उठाकर साइड में रखेंगे और आटे को देख लेते हैं। यहाँ पर आटा अच्छी तरह से फूलकर सेट हो गया है। अब इसमें से एक बड़े साइज का लोई काटेंगे। पराठा हम बना रहे हैं तो हम बड़े साइज के लोई काटेंगे। अब इसको हम मसलते हुए चपटा करेंगे। आटा मुलायम है, थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे जिससे पराठा बेलते समय चिपके ना। अब इसको हम रोटी के आकार में बड़े साइज में बेलेंगे। रोटी हम जितना बड़ा बेलते हैं उसे थोड़ा बड़ा बेलेंगे, लेकिन मोटा नहीं बेलेंगे, पतला बेलेंगे।
तो हमने इतना बड़ा रोटी बेल लिया है, इसको हम बीच से थोड़ा सा काट देते हैं, पूरा नहीं काटेंगे। अब इस पर हम आलू लगाएँगे, थोड़ा सा आलू उठाएँगे और रोटी के एक किनारे रखेंगे। इस तरह से आलू को फैला देते हैं। अब इसके बगल में हम एक चम्मच केचप लगाएँगे। केचप के जगह आप हरी चटनी लगा सकते हैं, अगर आपको तीखा पसंद है तो हरी चटनी लगाएँ। इसके बाद कटी हुई सब्जियाँ रखेंगे। तो बगल में हम थोड़ा सा कटा हुआ शिमला मिर्च और प्याज रखेंगे। अब इसके बगल में हम कद्दूकस किया हुआ एक चम्मच चीज़ रखेंगे। लगभग दो चम्मच चीज़ हमने लगा दिया है। अब इसको हम मोड़ेंगे। तो इस तरह से हम मोड़ते हुए लपेट लेते हैं। आप इस पराठे में अपने मनपसंद के अनुसार और भी सब्जियाँ लगा सकते हैं, जैसे कि टमाटर, फूल गोभी, बंद गोभी, इस तरह सब्जियाँ लगा सकते हैं। ऊपर से हल्का सा दाब देते हैं ताकि चिपक जाए। इसके बाद अब इसको हम बेलेंगे। थोड़ा सा सूखा आटा फिर से लगाएंगे ताकि आसानी से बेल सकें। इसमें सब्जियां हैं तो हल्के हाथ से बेलेंगे ताकि पराठा बेलते समय फटे ना। इस तरह से पहला पराठा हमने बेल लिया है। इसी तरह से हम और पराठा बनाएंगे। पराठे को बेलने के बाद अब इसको हम सेकेंगे। चलिए हम सेक कर दिखाते हैं। गैस पर हमने तवा रख दिया है, तवा गरम है। अब इस पर थोड़ा सा तेल लगाएंगे। तेल लगाने के बाद अब इस पर हम पराठे को डालेंगे। पहले एक तरफ से सेकने देते हैं, तब इसको हम पलटेंगे और मीडियम आंच पर दोनों तरफ से पलटते हुए सेक लेते हैं। पराठे को हम तेल लगाकर सेक रहे हैं। अगर आपको घी बटर पसंद है तो आप घी बटर लगा सकते हैं। तेल को लगाने के बाद पराठे को हम दोनों तरफ से पलटते हुए सुनहरे रंग में होने तक सेकेंगे। पराठे में दोनों तरफ से चीती पड़ जाए तो समझ लीजिए पराठा सिक गया है। बहुत तेज आंच पर नहीं सेकेंगे, मीडियम आंच पर सेकेंगे ताकि ये अंदर तक पक जाए। पराठा सिक गया है। अब इसको हम प्लेट में निकालेंगे। इसी तरह से और भी पराठा सेक लेते हैं। ध्यान रखें, इस पराठे को सेकने के लिए आंच बहुत तेज न करें। इसको गरम तवे पर डालकर मीडियम आंच पर सेकें। इससे क्या होगा, पराठा अच्छे से पक जाएगा, कच्चा नहीं रहेगा और खस्ता बनेगा। ये भी पराठा सिक गया है, इसको भी निकाल लेते हैं। सब्जियों से भरा हुआ गर्मा गर्म पराठा हमारा खाने के लिए तैयार है। आप इसको हरी चटनी के साथ खाएं या फिर केचप के साथ खाएं। इसमें सब्जी और आलू भरा है तो आप इसको चटनी के साथ खा सकते हैं। चटनी के साथ खाने में बहुत बढ़िया लगता है। इसके साथ आपको कोई सब्जी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इसको ऐसे ही खा सकते हैं। एक पराठा हम तोड़कर दिखाते हैं कितना बढ़िया बना है। अंदर से सब्जी आलू भरा हुआ है, अंदर से मुलायम, ऊपर से खस्ता है। इस तरह का पराठा अगर आप घर पर बनाएंगे तो बच्चे बहुत शौक से खाएंगे, क्योंकि ऐसा पराठा तो बच्चे बहुत पसंद करते हैं। आप इस पराठे को बनाइए, खाइए और फिर हमें कमेंट करके बताएं कि आपको पराठा कैसा लगा।